आज हम बात करेंगे उन दामपत्यों के बारे में पत्पत्नियों के बारे में जो संतान सुख के लिए लालाईत है और अभी तक उनको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हुई है हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जो अपने हां भगवान श्री कृष्ण के नन्हे शुरूप की उपाशना करते हैं भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि आप मुझको जिस रूप में चाहेंगे मैं उस रूप में आपको प्राप्त होंगा इसी तर्क के आधार पर महार्शियों ने जोट्शियों ने धार्मिक लोगों ने जो भी दामपत्ति पति-पत्नी एक स्त्रेश्ट संतान सुख की इक्षा चाहते हैं वो भगवान श्री कृष्ण के नन्हे श्वरूप की उपाशना करते हैं भगवान बिराट रूप से लेकर कड में वास करते हैं उन्होंने गीता में कहा कि आप मुझको जिस रूप में चाहेंगे मैं उस रूप में आपको प्राप्त होंगा इसलिए जो भी पति-पत्नी, जो भी मावन्ने की इक्षिक नारी है वो भगवान शिरे कृष्ण के छोटे शुरू, बाल शुरू, लड़ू गुपाल शुरू को अपने घर में ले आये और उनकी पुजा करें मैं यहाँ पर कुछ बिशेस और कुछ फिर्दय गम में विधा की चर्चा करूँगा जिससे सब लोग आसानी से भगवान शिरे कृष्ण के बाल शुरू की उपाशना कर सके सबसे पहले भगवान शिरे कृष्ण को कैसे प्राप्त करें सबसे स्रेष्ट तम स्थेती हो आप अपने किसी स्रेष्ट या बड़े या गुरू से उसको गिफ्ट पाएं या उनके माध्यम से पाएं उनसे निवेदन कर सकते हैं या उनकी खुद इक्षा हो को आपको दें और उनको प्राप्त करने का दिन विशेष थोड़ा सा स्रेष्ट होना चाहिए इसके लिए आप पंचांग में कोई सुभ मुहूर्त कोई सुभ दिन देखकर ही प्राप्त करें और भगवान श्री कृष्ण को ले आने से पहले एक बार जरूर आप ये काम ना करें कि प्रभु आपको मैं ले चल रहा हूं तो इस-इस कारी के लिए इस-इस स्थिति के लिए ले चल रहा हूं ये तो रही ले आने की बाद अंत में आपको हम वो बिशेश क्रिया भी बताएंगे जिससे सारे नियमों पे वो क्रिया ज्यादा बल पूर्बक होगी अब हम बात करते हैं कि भगवान को घर पे ले आने के बाद क्या करना है भगवान स्री कृष्ण के नन्हे श्वरूप को लड्डू गोपाल स्वरूप को बाल श्वरूप को घर ले आकर उनकी एक बालक की तरह सेवा करनी है भगवान स्री किष्ण ने गीता में कहा है कि आप जिस रूप में मुझे चाहेंगी या चाहेंगे मैं उस रूप में आपको प्राप्त होगा जब नन्य गोपाल लड्डू गोपाल की सेवा बालक की तरह नहलाना, खिलाना, टहलाना, बस्त्र परिवर्तित करना, उनकी खिलोने ब्यवस्थित करना, उनको जूला जूलाना, वो सारी क्रियाएं आप कराएंगे तो भगवान श्री किष्न आप पर प्रसन होंगे और उन्होंने अपने मुख से कहा है ज़ी मैं आपको उसी रूप में प्राप्त होंगा मेरी वाड़ी या किसी की वाड़ी नहीं है, यह स्व्यम भगवान श्री किष्न की वाड़ी है अता इस पे कोई संदेह या प्रश्न की इस्थिती ही नहीं बनती आपको उसी रूप में प्राप्त होंगे हाँ उन्होंने कहा था कि पूर्ण चेतना से जब आप मुझे को चाहेंगे पूर्ण भाव से आप मुझे चाहेंगे तो मैं आपको अवस्य प्राप्त हो भगवान श्री कृष्णि के बाल शुरूप को पसंद आने वाले भोग हम आपको बता देते हैं मिश्री, माखन, मुनक्का, किश्मिस, हीर इन सब चीजों को आप भगवान श्री कृष्णि को समर्पित करें उसमें तुलसी दल जरूर डाले भगवान श्री कृष्णि को तुलसी दल बहुत प्री है और भगवान श्री कृष्णि को ये सारी चीजें समर्पित जो भी महिला करे इसका भोग अवस्चे लगाए स्वयम जरूर प्रसाद प्राप्त करे भगवान श्री कृष्ण इन भोगों से प्रशन्न होते हैं और आपकी मनों कामना पूर करके आपकी घर पे आते हैं कोशिस करिए कि भगवान के वस्त्र को नभीनतम चमकीले और परिवर्तित करते रहें जिससे आपके लड्डू गोपाल शुंदर लगे और मौसम के अनुसार उनके वस्त्रों को परिवर्तित करते रहें मौसम अनुरूप उनके जल के तापमान को नियंतरित करिए ठंडी के मौसम में गर्म पानी से असनान कराएं घर में बालक को अकेले नहीं छोड़ना चाहिए जब व्यातरा पे कहीं जाएं तो उनको अपने साथ लेके जाएं आप अपने बालक को घर पे अकेले नहीं छोड़ सकते बीना उनको खिलाए नहलाए आप कुछ न खाएं घर में आपने देखा होगा कि बालकों को सुबा होते ही मां उनके लिए खाने या उनके खेलने की व्यवस्ता शुरू कर दे पिए खुश रहने के इसी तरीके से बाल शुरूप कृष्ण की सेवा आपको करनी चाहिए इस सेवा का लक्ष इतना है कि जितना आप सेवा में सनलगन होंगे प्रभू के प्रति आपका मनोभाव उतना गहरा होगा और जब आपका मन और भाव गहरा होगा प्रभू आपके उपर कृपा करेंगे और बाल शुरूप धारण करके आपके घर में आएंगे आपको स्रेश्ट संतान की रापती होगी नारिया कुछ दिन पूजा नहीं कर पाती है उस समय ऐसा ना हो कि आपके प्रभू बिना भोजन अश्नान के रहे घर में और सदस्यों के माध्यम से उनका पूजन, अश्नान, प्रशाद ये सब होना ही चाहिए बालक को एक दिन बिना भोजन के रखना ठीक नहीं है ये आपके लिए सुभ और मंगल मई नहीं होगा इसलिए लड़ू गोपाल को अगर घर में लाते हैं तो धूप, दीप, पूजन के साथ साथ भोग, अश्नान, प्रत दिन करना है माल लीजे किसी के घर में कुछ ऐसी बाधा आती है तो आप अपने किसी प्री के यहां तब तक उनको पहुचा दीजे जो पूरी बेवस्था के साथ उनका ध्यान दे सके क्योंकि बालक बिना भोजन के नहीं रह सकता है मैं इस बात को इसलिए बार-बार रिक्वीट कर रहा हूँ कि जब आपका मनोभाव भगवान श्री कृष्ण को एक बालक की तरह चाहेगा तब ही जाकर आप उनकी कृपा के पात्र होंगे भगवान आपके घर नन्ना शुरूब धारण करके आएंगे भगवान श्री कृष्ण के बाल-गोपाल मंत्र का जाप करें प्रशन होंगे आप उनकी शंपूर विधा से पूजन करें हाँ अगर आप सक्षम नहीं हैं मान लीजिए आपके पास भोग या बस्तर की उचित ब्यवस्था नहीं होती है तो प्रभू को बस्तर की जगा हल्दी लगी हुई रूई आप समर्पित कर सकते हैं भोग के लिए कुछ ना मिले तो तुलसी दल ही समर्पित कर सकते हैं उनके असनान के जल को आप स्वैम धारण करें पीएं आपके लिए सुभ होगा भगवान श्री किष्ण के बाल गुपाल मंत्र का जाप करिए दीब जलाईए इनके जन्म के उत्सों को मनाईए वो जितनी भी चीजें हो सकती हर तेवहार पे नए बालक की तरह इनको तैयार करिए नए वस्तर पहनाईए जितना आप इनकी सेवा में तलीन होंगी उतना ही आपके लिए सुख वर्धक होगा जिनके पास संतान है उसके लिए भी फाइदे मन्द है जो संतान की इक्षा करते उनके लिए भी फाइदे मन्द है नाराण की सेवा कभी भी निशफल नहीं होती इसको भगवान स्री कृष्ण ने स्वेम कहा है और अधी के आपको अगर कुछ जानना हो तो आप दिये हुए नंबर पर फोन कर सकते हैं हमसे बात कर सकते हैं अगर आपको अपनी कुंडली दिखवानी है अपनी बच्ची की कुंडली दिखवानी है या बास्त उसे सम्मंधित कोई बात करनी है तो आप दिये हुए नंबर पर फोन कर सकते हैं हमसे बात कर सकते हैं कमेंट बाक्स में अपनी समस्या को छोड़ सकते हैं धन्यवाद शिर्रादे आपको लेटिस वीडियो की नोटिफेकेशन लगातार मिलती रहे